भारत दक्षिण अफ्रीका के बीच में चल रही पाँच मुकाबलों की टी ट्वेंटी की श्रृंखला के शुरू होने से पहले ही एक एक्साइटमेंट फैंस के मन में चल रही थी कि कब वो Umran Malik को भारत की इंटरनेशनल क्रिकेट टीम में खेलते हुए देखेंगे, कब वो जम्मू कश्मीर की तेज़ तरार गतिदार गेंदबाज को नीली जर्सी में खेलते हुए देखेंगे। जब उम्मीदें जताई जा रही थीं कि 9 जून को पहले टी ट्वेंटी के दौरान ज़रूर खेलेंगे Umran Malik, लेकिन वो इंतज़ार की घड़ियां अब इतनी लंबी हो गई हैं कि पांचवें टी ट्वेंटी तक बात आ गई है और Umran Malik को अभी भी नहीं खेलने का मौका मिला है भारत की प्लेइंग 11 में। आयरलैंड के दौरे के लिए स्क्वाड का वहां पे अनाउंसमेंट हो चुका है, उसके अंदर भी Umran Malik प्लेइंग 11 में होंगे या नहीं उसके ऊपर सवालिया निशान है। लेकिन उससे पहले सबसे बड़ा प्रश्न ये आ रहा है कि क्या भारत अपने इस नए तुरुप के इक्के को पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबले में बेंगलुरु में होने वाले निर्णायक टी ट्वेंटी मुकाबले में क्या उतार सकती है मैदान पे, ताकि वो भारत के लिए इस निर्णायक टी ट्वेंटी मुकाबले में जीत की चाबी बने और इस सीरीज़ का खिताब भारत के नाम दिलवा पाएँ या नहीं। यही सबसे बड़ा प्रश्न है जो आ रहा है सामने इस पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबले से पहले कि क्या अपने आखिरी मुकाबले में भारत वहां पे जगह देगी Umran Malik को या नहीं। Umran Malik ने इस आईपीएल में 14 मुकाबलों में 22 विकेट्स लेकर अपनी जगह भारत की स्क्वाड में बनाई। नेट्स में तो Umran Malik ज़रूर तेज़ तरार गेंदबाजी करते हुए हमें नज़र आते हैं, लेकिन पहले चार मुकाबलों में तो नहीं बन पाई जगह वहां पे Umran Malik की प्लेइंग 11 में, क्योंकि इस श्रृंखला के शुरू होने से पहले ही राहुल द्रविड़ ने इतनी बात का जिक्र साफ-साफ कर दिया था कि Umran Malik में वो पेस तो है, लेकिन वो स्किल सेट, वो वेरिएशन वाली गेंदें शायद Umran Malik के पास अभी उतनी नहीं है, जिसको लेकर Umran Malik को यहाँ पे अभी ट्रेन करना और चाहता है भारतीय क्रिकेट टीम का मैनेजमेंट और कोचिंग स्टाफ, जिसके चलते पहले चार मुकाबलों में तो जगह नहीं बनी थी और पांचवें मुकाबले में जहां पे ये श्रृंखला अब दो-दो की बराबरी पे आके खड़ी हुई है। पहले मुकाबले में दिल्ली में जीता अफ्रीका, दूसरे में कटक में भी अफ्रीका ने जीत को किया अपने नाम, तीसरे मुकाबले में विशाखापट्टनम में जीता भारत, तो चौथे में राजकोट में भी जीत को अपने कोटे में किया वहां से भारत ने। पांचवें टी ट्वेंटी मुकाबले में जहां पे छोटा ग्राउंड है बेंगलुरु का, तेज़ गेंदबाजों का वहां पे बोलबाला काफ़ी ज़्यादा हमेशा से ही रहा है, जिसके बीच में ये आशंकाएं ज़रूर जताई जा रही हैं कि Umran Malik को आखिरी मुकाबले में मौका दिया जा सकता है या नहीं। हालांकि उसके चांसेस यहां से बेहद कम नज़र आते हैं, क्योंकि पिछले मुकाबले में आपके लिए आवेश खान ने चार सफलताएं अपने नाम की और दूसरी तरफ से हर्षल पटेल ने अपने दो ओवर्स में केवल मात्र तीन रन देकर सफलताएं अपने नाम की और क्विंटन डिकॉक का बेहद कीमती रन आउट भी किया था हर्षल पटेल ने। इससे पहले तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भुवनेश्वर कुमार ने चार ओवर में केवल मात्र तेरह रन देके चार विकेट्स अपने नाम की, जिसके चलते इन तीनों तेज गेंदबाजों की फॉर्म को देखते हुए इस बात की उम्मीदें काफ़ी ज़्यादा कम जताई जा रही हैं कि Umran Malik को प्लेइंग 11 में आखिरी टी ट्वेंटी मुकाबले में जगह दी जाएगी। इसके चलते ये बात साफ आ जाती है कि Umran Malik को अभी भी इंतज़ार करना होगा नीली जर्सी डालने का और भारत के लिए प्लेइंग 11 में शिरकत करने का। देखना होगा आयरलैंड के दौरे पे 26 जून को क्या Umran Malik को वहां प्लेइंग 11 में जगह मिलती है या फिर ये इंतज़ार थोड़ा नहीं काफ़ी लंबा होने वाला है। आप लोग लाइक कर दीजिए इस वीडियो को, कमेंट सेक्शन में बताइए Umran Malik को प्लेइंग 11 में आप कब देखना चाहते हैं, क्या आयरलैंड के दौरे पे या फिर बेंगलुरु के पांचवें मुकाबले में। और जाने से पहले सब्सक्राइब कर दीजिए हमारे चैनल को, जानने के लिए क्रिकेट से जुड़ा हर एक लेटेस्ट अपडेट वो भी सबसे पहले।